दोस्तों, इस वीडियो में हम रिजर्व बैंक ऑफ India के एक बहुत बड़े अपडेट के बारे में डिस्कशन करेंगे। यानी ये जो नया अपडेट आया ना रिजर्व बैंक ऑफ India का, इससे आप ये मान के चलो कि भारत के अंदर जो credit card की इंडस्ट्री है ना, उसके अंदर अब सबसे ज़्यादा फायदा customer का होने वाला है। यानी अभी तक क्या होता था, जब भी हम credit card लेते थे, मान लो हमने एक्सिस बैंक का ले लिया, आईसीआईसीआई बैंक का ले लिया, तो आपने बहुत बार देखा होगा नीचे यहाँ पे ना कई बार ये mastercard का लोगो लगा होता था, कई बार visa का लोगो आपने देखा होगा, किसी किसी credit card पे आपने rupay का लोगो देखा होगा। तो क्या होता था, मान के चलो कि अगर कोई बैंक है, मान लो एचडीएफसी है, एचडीएफसी का ये मिलेनिया credit card है, अगर ये नीचे mastercard के साथ आ रहा है तो आपके पास ये चॉइस नहीं होता था कि मेरे को मिलेनिया credit card चाहिए लेकिन ये rupay वेरिएंट के साथ चाहिए, ये आपके पास चॉइस नहीं होता था। लेकिन अब रिजर्व बैंक ऑफ India ने ये कहा है कि अब आपके पास चॉइस है, मान लो आपको एचडीएफसी बैंक का मिलेनिया credit card चाहिए ना, तो आपकी मर्जी है, इसे आपको mastercard के साथ लेना है, visa के साथ लेना है या फिर rupay के साथ लेना है। ये इतना बड़ा चेंज है ना, यानी आप इससे आप ये मान के चलो, एक तो जो rupay है, ठीक है जी, ये इंडियन है, ये एनपीसीआई ने बनाया था, national payment corporation of India ने 2012 के अंदर, यानी ये स्वदेशी है, भारतीय है। visa और mastercard की अगर हम बात करें तो ये दोनों की दोनों अमेरिकन कंपनीज है, ठीक है। तो पहली चीज इससे एक तो स्वदेशी चीज यानी जो भारतीय चीज है rupay, इसको बहुत ज्यादा बूस्ट मिलने वाला है। दूसरी चीज, आपका भी बहुत ज्यादा फायदा होने वाला है बीइंग अ customer, यानी एक तरह से आप ये पकड़ के चलो कि बैंकों की जो मनमानी थी ना, वो रिजर्व बैंक ऑफ India ने खत्म कर दी। अब दो सवाल आपके मन में आएंगे कि पहली चीज तो ये mastercard, ये visa, ये rupay, ये होते क्या है, ठीक है जी। दूसरा सवाल ये आएगा कि मान लो एचडीएफसी का मिलेनिया credit card पहले mastercard के साथ आता था, अब मान लो कोई visa या rupay के साथ ले भी लेगा तो इसका इससे फर्क ही क्या पड़ता है, भले mastercard के साथ आए, भले ही visa के साथ आए, भले ही rupay के साथ आए, इससे customer का क्या फायदा होगा। तो इन दोनों अहम सवालों के ऊपर डिस्कशन करेंगे। लेकिन सबसे पहले ये देखते हैं कि ये visa, mastercard और rupay, इनका काम क्या है, ठीक है जी। जैसे उदाहरण मैंने यहाँ पे लिया है, मान लो एक customer है, इसके पास credit card है आईसीआईसीआई बैंक का, ठीक है जी, और मान लो यहाँ पे इसके पास visa की ये वो यूज करता है, मान लो इसका जो credit card है वो visa वाला है। ये customer किसी दुकान के पास गया, दुकानदार का जो अकाउंट था, मान लो दुकानदार के पास जो पोज मशीन थी जिसके अंदर ये credit card घुसेगा, स्वाइप आउट होएगा और आपसे ट्रांजेक्शन होएगी, यानी इसके credit card से पैसे कटेंगे। तो जो ये पोज मशीन है, ये मान के चलो इसके पास एचडीएफसी बैंक की है, ठीक है जी। अब पहले तो मेरे को एक चीज बताओ, आईसीआईसीआई बैंक का customer आया, मान लो इसने दस हजार रुपए का सामान खरीद लिया इस दुकान से, ये कहता है जी मेरे पास आईसीआईसीआई बैंक का credit card है। दुकानदार कहता है कोई बात नहीं, मेरे पास एचडीएफसी की पोज मशीन है, लाओ अपना credit card, वो इसमें इंसर्ट करता है और पैसे कट जाते हैं। लेकिन क्या कभी आपने ये सोचा है कि जब इसका अकाउंट, दुकानदार का जो अकाउंट है, अगर वो एचडीएफसी बैंक में है, तो इस एचडीएफसी बैंक को कैसे पता चलेगा कि आईसीआईसीआई के credit card में जो customer लेके आया है उसके अंदर credit card की लिमिट है भी या नहीं है, वो कार्ड चल भी रहा है या नहीं चल रहा है, वो कार्ड फर्जी है या असली है। ये एचडीएफसी बैंक को कैसे पता हो सकता है कि आईसीआईसीआई के customer के खाते में पैसे पड़े भी हैं या नहीं पड़े हैं। मान लो ये credit card का हम एग्जाम्पल ले रहे हैं, या फिर भले आप डेबिट कार्ड ले लो, एचडीएफसी को तो नहीं पता हो सकता ना। तो इसमें रोल आता है visa, mastercard या फिर rupay का, ठीक है। वैसे तो अमेरिकन एक्सप्रेस और भी वो क्या बोलते हैं बीच में जो ये नेटवर्क्स हैं ये, ठीक है, बट मेन जो है हमारे देश में visa, mastercard या rupay ही चलते हैं, ठीक है जी। तो होगा क्या, अब दुकानदार के पोज मशीन यानी एचडीएफसी की पोज मशीन में आईसीआईसीआई का credit card घुसा, तो ये जो एचडीएफसी बैंक है ये सीधा का सीधा जो भी इंफॉर्मेशन इसको रिसीव हुई ना आईसीआईसीआई credit card से, ये सीधा सीधा उसको भेज देगा visa को, mastercard को, जो भी नेटवर्क ये आईसीआईसीआई बैंक वाला लेके घूम रहा है, ठीक है जी। इसके पास इंफॉर्मेशन चली गई, ये इंफॉर्मेशन किसको भेजेगा, आईसीआईसीआई बैंक को भेजेगा, यानी एचडीएफसी से इंफॉर्मेशन किसको भेजी, एचडीएफसी को जो भी इंफॉर्मेशन मिली उसने इसको भेज दी, visa, mastercard, network जो भी कंपनी है, इस नेटवर्क कंपनी ने इंफॉर्मेशन भेज दी आईसीआईसीआई बैंक को, यानी customer के बैंक को, ये वेरीफाई करने के लिए कि भाई ये अकाउंट ठीक है, इस credit card के अंदर लिमिट विमिट है, पैसे वैसे काट लें नहीं काटें। तो आईसीआईसीआई बैंक के पास जैसे ये रिक्वेस्ट आई, ये पैसे कट गए और सीधा सीधा एचडीएफसी बैंक के अकाउंट में चले गए, यानी इस मर्चेंट के, इस दुकानदार के अकाउंट में चले गए। तो इसका फायदा क्या हुआ, इसने एक तरह से ब्रोकर का काम किया, दलाल का काम किया बीच में एक तरह से, कोई भी पकड़ लो visa, mastercard या rupay, जो भी ये credit card लेके आया ना वो वाला, ठीक है। मान लो ये visa का लाया तो बीच में हम यहाँ पे visa लिख लेते हैं। तो एक तरह से इसने क्या काम किया, एक दलाल का काम किया। क्यों? क्योंकि ना तो ये जो एचडीएफसी बैंक था, बैंक था इसको कुछ नहीं पता था कि आईसीआईसीआई बैंक के customer के अकाउंट में पैसे हैं या नहीं हैं, तो इसने इसको इन्फॉर्मेशन भेजी और इसने आईसीआईसीआई बैंक के पास इंफॉर्मेशन पास ऑन कर दी और आईसीआईसीआई ने पैसे काट के एचडीएफसी को भेज दिए, ठीक है जी। अब आगे बढ़ते हैं। अब एक फ़ायदा, एक चीज़ ये आती है कि customer को क्या फ़ायदा कि भाई rupay लें, visa लें, mastercard लें। पहले तो ये है क्या, देखो मैंने आपको बताया visa और mastercard अमेरिकन कंपनीज हैं। दूसरी बात, rupay को एनपीसीआई ने 2012 में बनाया था। rupay का हर लिहाज से फ़ायदा है, क्योंकि अगर आपके पास rupay वाला credit card है, अब एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, आज की डेट में भारत में अगर मैं चार credit card को, आप मेरे से पूछो ना चार credit card बता दो जो सबसे बेस्ट है, तो मैं यही कहूँगा, एक तो आईसीआईसीआई का अमेजोन credit card की पाँच परसेंट आपको अनलिमिटेड कैशबैक मिलेगा अगर आप अमेजोन से कोई भी सामान मंगाते हो। ऐसे ही एक्सिस बैंक का Flipkart Credit Card पाँच परसेंट का अनलिमिटेड कैशबैक मिलेगा अगर आप फ्लिपकार्ट से कोई सामान मंगाते हो। ऐसे ही एसबीआई का कैशबैक credit card पाँच परसेंट का कैशबैक मिलेगा, लेकिन मैक्सिमम आपको पाँच हज़ार का महीने में कैशबैक मिलेगा ऑनलाइन कहीं पे भी खर्चा करने पे। और एक एसबीआई का बीपीसीएल का credit card 6.25% का कैशबैक मिलेगा भारत पेट्रोलियम के पेट्रोल पंप पे अगर आप पेट्रोल पेट्रोल डलवाते हो। तो ये चार credit card मेरी नज़र में आज की डेट में सबसे शानदार credit card है, ठीक है जी। और चलो मैं इनका चारों का अप्लाई करने का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ठीक है जी। अब एक चीज बताओ, आईसीआईसीआई का Amazon credit card Visa variant में आता है, Axis Flipkart Visa और mastercard दोनों वेरिएंट में आते हैं, एसबीआई कैशबैक visa में आता है और एसबीआई का बीपीसीएल ये भी visa में आता है। लेकिन मेरे को चाहिए rupay credit card. क्यों? क्योंकि अगर मेरे पास rupay credit card है ना, तो अकेले rupay ही credit card ऐसे credit card है जिसे आप यूपीआई के साथ लिंक कर सकते हो। आप visa और mastercard को यूपीआई के साथ लिंक नहीं कर सकते। अब यूपीआई का फायदा क्या है, देखो अगर मान लो आपके पास credit card है, इस credit card को आप किसी पोज मशीन में इंसर्ट करते हो दुकानदार के पास, तो दुकानदार ना बैंक दुकानदार से दो परसेंट एमडीआर चार्ज करता है, मर्चेंट डिस्काउंट रेट, ठीक है। आपने बहुत बार दुकानदार को भी देखा होगा कि भैया credit card हमें मत दो, हमारे बैंक बहुत पैसे काटते हैं ना। मान लो किसी ने सौ रुपये की खर-, सौ रुपये का स्वाइप कर दिया credit card, तो दो रुपये मर्चेंट को बैंक को देने पड़ेंगे। तो एक तरह से ये क्या हो गई, फीस हो गई ना इनकी, visa की, mastercard की, rupay की। लेकिन अब जब से rupay को आप यूपीआई के साथ लिंक करने लगे हो तो सीधा अपने क्रेडिट, अपने मोबाइल को खोलते हो, आप गूगल पे को खोलते हो, स्कैन करते हो, सामने वाले को पेमेंट कर देते हो, ठीक है जी। कोई भी एमडीआर मर्चेंट को नहीं देना पड़ता, तो मर्चेंट भी खुश रहता है। वहीं visa और mastercard के पास अभी यूपीआई से लिंक कर नहीं सकते, तो आपको हर बार जो है कार्ड को पोज मशीन में इंसर्ट करना पड़ता है। अब होता क्या है, प्रॉब्लम क्या होती है, कायदे से तो ये मर्चेंट है यानी दुकानदार है, ये customer है, यहाँ पे ये पोज मशीन को स्वाइप करते हैं, मर्चेंट पहले ही कह देगा कि दो परसेंट मैं आपसे ही लूंगा, तब तो credit card देना, वरना डेबिट कार्ड से पेमेंट कर दो। आपने बहुत बार आसपास देखा होगा, अगर छोटी मोटी दुकान है तो ऐसा ही करते हैं, बहुत बड़े मॉल वॉल में अगर चले जाओ तो बात अलग है। तो कहने का मतलब कहीं ना कहीं मर्चेंट भी परेशान ही रहता है कि उसे बैंक को पैसा देना पड़ेगा। तो इस वजह से rupay की बहुत ज़्यादा डिमांड बढ़ी। अब कुछ कुछ rupay ऐसे credit card मार्केट में आए जो बोलने लगे कि अगर आप यूपीआई से स्कैन करके भी पेमेंट करोगे ना, तब भी आपको 1.5 परसेंट का हम कैशबैक देंगे। जैसे एचडीएफसी बैंक का एक टाटा का टाटा नियो न्यू करके वो credit card है, वो बोलता है कि डेढ़ परसेंट का मैं कैशबैक दूंगा अपने कस्टमर्स को, वो rupay credit card है, अगर rupay से भी आप पेमेंट करोगे तो कैशबैक भी मिलने लगे। और तीसरी चीज़ ये है कि क्योंकि अब बीइंग एन इंडियन हम खुद भी चाहेंगे कि हम स्वदेशी प्रोडक्ट को ही खरीदें, तो इस वाले मूव से जो rupay credit card की डिमांड है वो बहुत ज़्यादा तेजी से बढ़ने वाली है, ठीक है जी। तो कुछ कुछ ये rupay के फायदे हो गए। एक नुकसान क्या है कि rupay भारत के अंदर तो बहुत अच्छा चलता है, ठीक है, लेकिन ये visa और mastercard जो है ना ये इंटरनेशनली 200 से ज़्यादा कंट्रीज के अंदर एक्टिव है। तो अगर हम rupay credit card के एक डिसएडवांटेज को देखें ना, तो अगर आप इसे इंटरनेशनली यूज करोगे ना तो उस केस में इसकी वो लेवल की सर्विसेज नहीं है जो visa और mastercard की है, ठीक है जी। बाकी ये हमने देख लिया। अच्छा एक चीज़ और, ये एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए बता देता हूँ, अगर हम डेबिट कार्ड की बात करें ना, तो डेबिट कार्ड के अंदर भी अगर आपके पास rupay वाला डेबिट कार्ड है ना, तो एमडीआर कुछ भी चार्ज नहीं होता दुकानदार से, कोई भी उसको चार्ज नहीं देना पड़ता। लेकिन अगर आपके पास visa डेबिट कार्ड है और आप किसी दुकान पे जाओगे और बोलते हो ये डेबिट कार्ड को पोज मशीन में स्वाइप कर लो, तो उस केस में 0.9% दुकानदार को डेबिट कार्ड पे भी बैंक को देना पड़ता है, ठीक है। तो rupay के बहुत ज़्यादा फायदे हैं, ये सारी की सारी चीज़ें हो गई, ठीक है। अब इसका एग्जैक्ट देखें कि ये मूव RBI लेके क्यों आया, इसका कारण क्या है। देखो बहुत बार क्या होता था, जैसे उदाहरण के तौर पर मान लो आईसीआईसीआई बैंक है, ये सिर्फ एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ मैं, मान लो आईसीआईसीआई बैंक ने visa के साथ टाई अप कर लिया, अब टाई अप कर लिया, अब जितने भी ये credit card निकाल रहे हैं, सिर्फ उदाहरण के लिए बता रहा हूं मैं आपको, ये जितने भी credit card निकाल रहे हैं सारे visa के साथ निकाल रहे हैं। अब customer परेशान है, मान लो जैसे मैंने आपको बताया भी आईसीआईसीआई का अमेजोन वाला credit card बहुत शानदार credit card है, लगभग हर बंदे के पास ये credit card है ही पड़ा। तो customer सोचता है यार काश ये rupay वर्जन में आ जाता तो मैं इसे आराम से यूपीआई के साथ भी लिंक कर सकता है ना, लेकिन ये आ किसके साथ रहा है, visa के साथ आ रहा है। तो मनमानी हो गई ना बैंक की, और ये नेटवर्क कंपनीज जितनी भी हैं, visa आपकी mastercard हो गई, rupay हो गई, अब इनकी और बैंकों की मनमानी हो गई। मान लो visa ने इसके साथ टाई अप कर लिया, लेकिन customer चाह रहा है कि rupay काश मेरे पास होता, तो ऐसे में ये निकाल ही नहीं रहा rupay के साथ। इसको मद्देनजर रखते हुए RBI ने यह कहा है कि अब customer अपनी मर्जी से चुन पाएगा कि उसे rupay में चाहिए credit card, visa में चाहिए या mastercard में चाहिए, ठीक है जी। एक चीज और है, अगर कोई ऐसा बैंक है जिसके पास 10 लाख से कम credit card अभी तक उसने इशू करे हैं, आज तक की डेट में, तो उसके ऊपर अभी कोई भी बदलाव नहीं किए जाएंगे। उसके ऊपर कुछ नहीं कहा जाएगा कि नए credit card पे customer की मर्जी नहीं होगी, उसका जैसे चल रहा था काम वैसे चलता रहेगा। लेकिन बड़े बड़े जितने भी बैंक है आपके ICICI, Axis, HDFC, SBI वगैरह वगैरह बड़े बड़े, ये तो करोड़ों में credit card डिसबर्स कर चुके हैं, तो मेजर हर बैंक के अंदर ये चेंज आ चुका है, ठीक है जी। अच्छा, एक लास्ट पॉइंट ये रह गया था मेरा, कहाँ पे लिखा था मैंने लास्ट पॉइंट, कहाँ, हाँ एक चीज़ ये लिखी है कि अगर कोई ऐसा बैंक है, ठीक है, जिसका खुद ही नेटवर्क है, जैसे आपका अमेरिकन एक्सप्रेस पकड़ लो, अमेरिकन एक्सप्रेस बैंक भी है और अमेरिकन एक्सप्रेस ये नेटवर्क सर्विस भी प्रोवाइड करता है, तो इसके ऊपर कोई भी ऐसा रूल लागू नहीं होगा कि अमेरिकन एक्सप्रेस को visa या mastercard भी देना पड़ेगा customer की मर्जी से, क्योंकि बैंक भी यही है, नेटवर्क भी इसका यही है, तो इसके ऊपर इस मूव का, RBI के मूव का कोई भी असर नहीं होने वाला, ठीक है जी। और एक बहुत बड़ी चीज़, अब कोई कहेगा कि मेरे पास visa का credit card है, ठीक है, मान लो कोई भी credit card है वो visa वेरिएंट में है, अब इसे मैं कैसे चेंज कर सकता हूँ, मैं तो ऑलरेडी visa को यूज़ कर रहा हूँ। तो इसमें RBI ने कहा है कि जब भी आपका रिन्यूअल टाइम आएगा ना, credit card को रिन्यू करने का टाइम आएगा, तब आपको ये ऑप्शन दिया जाएगा कि अब आप इसे mastercard या rupay जिसमें भी चेंज करवाना चाहो आप करवा सकते हो। तो बहुत अच्छा मूव है। इससे पहले भी RBI ने customer के फेवर में चार ऐसे रूल भी निकाले थे जिससे customer का जो सिबिल स्कोर है वो बहुत तेज़ी से, मतलब आप कह सकते हो कि साढ़े सात सौ प्लस या आठ सौ तक भी जा सकता है। तो वो credit card के चार रूल निकाले थे। इससे पहले मैंने उस पर भी वीडियो बनाई थी, उस वीडियो को भी आप, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा और एंड स्क्रीन पे भी लिंक दे दूंगा, आप उसे भी देख सकते हो। वो भी काफ़ी अच्छा मूव था। तो RBI लगातार ऐसे अच्छे अच्छे मूव्स निकाल रहा है customer के फेवर में। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी। अभी के लिए this is the end of the video. Thanks for listening and thank you all.